हाँ जी, गुड इवनिंग। तो CMA FINAL SFM या एडवांस फाइनेंशियल मैनेजमेंट जो भी बोलते हो, पेपर नंबर 14 SFM का रेगुलर क्लास में आपके साथ स्वागत है। एक्चुअली आज तक जो चल रहा था वो चल रहा था सिर्फ सीए फाइनल के लिए, और अब मेरी कोशिश ये रहेगी, कोशिश क्या, अब तो रिकॉर्डिंग चालू ही हो गई है, तो अब जो टारगेट ये है, टारगेट की CMA FINAL वालों के लिए SFM स्टार्ट। जो सीए फाइनल में दिक्कत हो रही थी, मैं बच्चों को सीए फाइनल की क्लासेस दे रहा था, उसमें मेरा दिल गवाही नहीं दे रहा था कि यार मैं सीए फाइनल की क्लास क्यों दे रहा हूं इनको, क्यों ना CMA FINAL वालों के लिए रिकॉर्डिंग की जाए और CMA FINAL के लिए SFM जो चैप्टर है उसका रिकॉर्डिंग अब आपको मिल रहा है। आज से क्लासेस रहेगी, पहले समझ लो कि टारगेट क्या रहेगा। SFM की जो क्लासेस हैं वो पहले बात कर लूँ, फिर चैप्टर वैप्टर डिस्कस कर लूँगा। एक्चुअली ये फास्ट ट्रैक या एग्जाम ओरिएंटेड कोई क्लास नहीं है, रेगुलर क्लास है, ठीक है। जो बच्चे मुझसे, क्योंकि number of students CMA final में सीए फाइनल की अपेक्षा कम है, तो सीधा डायरेक्ट मुझसे कांटेक्ट में रहोगे। मैं आ, एक ग्रुप बना लेता हूं जो CMA FINAL के लिए ही रहेगा, टेलीग्राम में और व्हाट्सएप में दोनों में, और उसका लिंक भी मैं आपको शेयर कर दूंगा, तो कोई इश्यू नहीं है उसका। तो जितने भी डाउट्स है सीधा आप उससे पूछ लोगे। सर टारगेट क्या है? बुक्स जो डिजाइन की गई है, बुक्स इस तरह से डिजाइन की गई है कि कॉन्सेप्ट्स कॉन्सेप्ट्स और क्वेश्चंस बेस उठाने के लिए वो हमने सीए फाइनल के क्वेश्चन रखे ताकि यार बेस हो जाए। It means CA final के तो क्वेश्चन रहेंगे ही आपकी बुक में, ऐसा नहीं कि नहीं रहेगी, वो तो आपको करना है ही भाई, क्योंकि उसी से हमारा बेस बनेगा। इसके अलावा CMA FINAL के क्वेश्चंस मैंने अलग से डाल के रख दिया है कि भाई ये CMA FINAL का बेस बनाने के लिए हमें कॉन्सेप्ट स्ट्रॉन्ग करने के लिए सीए के क्वेश्चन करने पड़ेंगे। और ऐसा कहीं भी नहीं लिखा कि आपके एग्जाम में सीए के क्वेश्चन नहीं आते या सीए के क्वेश्चन ज्यादा आते हैं। तो आपकी स्टडी मटेरियल की बुक में आपके स्टडी मटेरियल के क्वेश्चन है, पास्ट ईयर्स एग्जाम के क्वेश्चन है, मतलब सीएमए के तो मैंने सारा कवर कर ही रखा है, ठीक है, ठीक है। टारगेट क्या रहेगा सर? टारगेट ये रहेगा कि कुछ क्लासेस, वैसे तो 99% क्लासेस डेढ़ डेढ़ घंटे की रहेगी, मतलब तीन घंटे का लेक्चर है तो डेढ़ घंटे, फिर ब्रेक रहेगा, फिर डेढ़ घंटे की क्लास रहेगी। हालांकि आपको वो अलग अलग एक क्लास दो पार्ट में बटी हुई दिखेगी आपको। उसका नंबरिंग मैंने वन टू थ्री फोर करके कर दिया, तो मेरे ख्याल से आपको समझ में आ जाएगी। जहां ब्रेक होगा मैं बोल दूंगा कि ब्रेक है, इसके बाद आपको नेक्स्ट क्लास देखना है, हालांकि वो ब्रेक के बाद की क्लास रहेगी।
ठीक है सर, यहाँ तक भी बात समझ में। टारगेट क्या है? टारगेट है कि मान के चलो कि तीन तीन घंटे की रिकॉर्डिंग है, एक दिन में तीन घंटे की क्लासेस डेली बेसिस पे अपलोड होगी। कभी ना आ, सर संडे को भी अपलोड होगी? जी हाँ, कोशिश ये रहेगी संडे को भी अपलोड होगी। छुट्टियों में भी क्लासेस अपलोड होगी, चाहे आप देखो ना देखो, पर आप प्लीज जल्दी मत कीजिएगा कि सर एक दिन में दो दो क्लासेस अपलोड कर दो, हो ही नहीं सकता। क्लासेस रिकॉर्ड हो रही है, चल रही है क्लासेस। तो आपसे हाथ जोड़ के विनती है कि आप ये ना बोले कि सर दो क्लास एक साथ अपलोड कर दो, तीन साल तीन क्लासेस एक साथ अपलोड कर दो, नहीं हो सकता। एक दिन में तीन घंटे की क्लासेस अपलोड होनी है, एक क्लास एक दिन में अपलोड होगी। तो उस हिसाब से तीन क्लासेस तीस दिन, तो 180 घंटे में कोशिश रहेगी कि 180 घंटे में मैं मतलब 31 जनवरी से पहले पहले आपका सिलेबस कंप्लीट कर, विथ सीए के क्वेश्चंस, विथ सीएमए के क्वेश्चंस, सब कुछ। सर टेस्ट लोगे क्या? हाँ, इस मैटर पे बात हो सकती है, टेस्ट का क्या करना है। और सर इसके अलावा रिवीजन आप करवाओगे? रिवीजन मैं करवा दूंगा, सीएमए वाले बच्चों को रिवीजन मैं करवा दूंगा, उसका आप टेंशन मत लीजिए। एक बार कोर्स खत्म हो जाए फिर तो रिवीजन मेरे हाथ में है, मैं करवा दूंगा रिवीजन। रिवीजन पे वीडियो भी डलेंगे, हालांकि मेरे यूट्यूब में डले हुए, पर वो स्पेशली सीए वालों के लिए बनाए गए, आप लोगों के लिए भी रिवीजन वीडियो जरूरी है। ठीक है सर, इसके अलावा टारगेट है कि दो माह में ख़त्म करना, दो माह में ख़त्म हो जाएगा। एक दिन में एक क्लास अपलोड होगी, तीन तीन घंटे की, एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी साठ, एक सौ अस्सी घंटे की क्लासेस, एक सौ अस्सी में घंटे में सब कुछ कवर हो जाएगा। टेस्ट के लिए, टेस्ट के लिए ग्रुप बनने का हमारा व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम चैनल, उस पर डिस्कशन होगा हंड्रेड परसेंट। अगर आप कहोगे, अगर आपकी इच्छा होगी, क्योंकि बहुत सारे बच्चे टेस्ट देने से घबराते हैं, डर देते नहीं है, तो मेरा भी मैं क्यों टाइम बर्बाद करूं, पर फिर भी अगर आप टेस्ट देते हो तो इससे अच्छी बात हो ही नहीं सकती। पास होने की, अच्छे नंबर लाने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा है। एसएफएम बहुत इजी सब्जेक्ट है और मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई फेल होता होगा। टारगेट एग्जेम्पशन का ही लोगे तो ज़्यादा अच्छा है। ठीक है, तो सर स्टार्ट करें बिना टाइम गवाए। यस, काम कैसे होगा, ये सब्जेक्ट क्या है, सब्जेक्ट का नाम क्या है, एसएफएम दिख रहा होगा। मुझे बस एक बात बताना ध्यान से, क्या आपका फाइनेंशियल मैनेजमेंट पढ़ा हुआ है सीएमए इंटर में? ना मत बोलना।
हाँ सर, पढ़ा हुआ है। तो बस उसी जो सीएमए इंटर में आपने फाइनेंशियल मैनेजमेंट पढ़ा था उसी का एडवांस लेवल है स्ट्रेटेजिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट। सर इस सब्जेक्ट से हमें फायदा क्या मिलेगा? मतलब सर ये हम ये पूछना चाहते हैं कि हमारे काम का है भी कि बस पढ़ के पास हो जाना खत्म कर, आपके बड़े काम का है भाई। ऐसा कौन सा सीए वाला बच्चा होगा या सीएमए वाला बच्चा होगा जो शेयर मार्केट में ट्रेडिंग नहीं कर रहा होगा? हंड्रेड परसेंट आप कर रहे हो, मैं जानता हूं, मैं भी कर रहा हूं, हालांकि मैं तो सीए हूं, चलो ठीक है, आप तो अभी सीए में कर भी रहे हो तो भी आप ट्रेडिंग कर रहे हो। और इस सब्जेक्ट में मैं आपको स्ट्रेटजी बताऊंगा कि स्ट्रेटजी, स्ट्रेटेजिक फाइनेंशियल स्ट्रेटजी कि यार आप शेयर मार्केट से प्रॉफिट कैसे कमा सकते हो। हाँ जी, मेरा काम है स्ट्रेटजी बताओ। अच्छा सर, हाँ जी। इसके अलावा बड़ी सारी स्ट्रेटजी का मतलब समझते, स्ट्रेटजी बनाने का मतलब समझते हो कि यार कुछ ऐसे टूल्स, कुछ ऐसा दिमाग चलाते हैं कि प्रॉफिट कमा लेते हैं। Yes, this is strategy. Financial management की स्ट्रेटजी बनाना नाम है स्ट्रेटेजिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट। सर इसका फ्यूचर में यूज है कि बहुत जबरदस्त यूज है भाई, बहुत जबरदस्त यूज है। पर वही है कि एक बार यहाँ मैं बहुत कुछ बोलूंगा वो आपके समझ में तो आएगा नहीं, तो धीरे धीरे समझे, एक बार सिलेबस एक बार देख लेते हैं कि क्या करना है करके। अच्छा, मैं फिर से बोल रहा था कि मेरी क्लासेस कोशिश रहेगी डेढ़ घंटे की, कभी कभी एक आध घंटे में क्लास खत्म हो सकती है, पर डेढ़ घंटे की एक क्लास रहेगी, मतलब टोटल मिलाकर तीन घंटे की क्लास रहेगी, डेढ़ घंटे में मैं ब्रेक दे दिया करूंगा। हाँ जी, तो पहला काम है हम सिलेबस देख ले तो ज्यादा मजा आएगा। सिलेबस और सीएमए में जो सिलेबस है वो चार सेक्शन में डिवाइड है, A B C D, A B C D. और पहला जो है फाइनेंशियल मार्केट एंड इंस्टीट्यूशंस, ये हमारे काम का है नहीं। यहाँ जो हेडिंग हेडिंग लिखी है ना, इससे हमें कोई लेना देना नहीं है, हेडिंग से हमें अंदर के चैप्टर समझना है। तो एक है financial market and institutions, mutual fund, उसमें एक प्रैक्टिकल चैप्टर है। ऑलमोस्ट ये जो चैप्टर है ये थियोरी चैप्टर है, थियोरी। तो सर पहला सवाल, थियोरी करवाओगे कि नहीं करवाओगे? हंड्रेड परसेंट करवाऊंगा भाई, पैसे किस चीज का ले रहा हूं, हंड्रेड परसेंट करवाऊंगा। एक चैप्टर न्यूमेरिकल है म्यूचुअल फंड, इसके अलावा एक मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट करके वो थोड़ा सा न्यूमेरिकल है, बाकी सब थियोरी चैप्टर है। और इंस्टीट्यूट के हिसाब से वेटेज थर्टी परसेंट दे रखा है।
फर्स्ट चार सेक्शन है, thirty percent, twenty five percent, twenty percent, twenty five percent, तो पच्चीस पच्चीस पचास और पचास सौ वेटेज। सुनो, आईसीएआई के, आईसीडब्ल्यूएआई के हिसाब से तीस नंबर, पच्चीस नंबर यहां से आएगा, बीस नंबर यहां से आएगा, पच्चीस उनके हिसाब से। हालांकि उनके हिसाब से कभी पेपर ऐसा आया नहीं, तो मैं ये नहीं कह रहा कि तीस नंबर का, इस चैप्टर से दस नंबर का भी आ सकता, चालीस का भी आ सकता, तो गारंटी नहीं है। इन्होंने लिख दिया पर ये देते नहीं है एक्चुअली। ऐसी financial risk management, mutual fund इतना आसान चैप्टर है, मैं अभी लिखवाऊंगा चैप्टर धीरे धीरे, पहले मैं डिस्कस कर रहा हूं। इनका कहना है कि पच्चीस नंबर में ये चार टॉपिक कवर रहेंगे, पच्चीस नंबर इनका वेटेज ज्यादा है भाई, कहाँ ये पच्चीस नंबर में, इसमें फॉरेक्स है, इसमें डेरिवेटिव्स है, इसमें इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट है, बड़ा टॉपिक है। उसके बाद security analysis and portfolio management कितने नंबर का है, बीस नंबर का। पोर्टफोलियो मैनेजमेंट न्यूमेरिकल है और सिक्योरिटी एनालिसिस मैं आपको अभी डिस्कस करूंगा कि क्या चीज है करके, ठीक। इसके अलावा एक आपका सीएमए इंटर का था इन्वेस्टमेंट डिसीजन, सीएमए इंटर में भी था इन्वेस्टमेंट डिसीजन, उसमें भी कैपिटल बजटिंग था, लीजिंग था, यहां भी पढ़ना, यहां थोड़े एडवांस लेवल पे पढ़ना। तो अगर बुक में झांक कर देखोगे तो बुक में जो पहला पेज देखोगे ना, पेपर नंबर फोर्टीन, उसमें इस तरह से डिवाइड किया गया है, वो हमारे काम का नहीं, वो आपको बस बता रहा हूं। कुछ बच्चे बोलते सर ये तो तीस नंबर का आता कैसे करेंगे ये, तो भाई लिखा है किताबों में, आता नहीं है, पेपर उठाकर देखो होता कुछ और ही है, ठीक है। तो सर हम स्टार्ट कहां से करेंगे? हाँ जी, हम स्टार्ट कैसे करें? अब मेरे साथ साथ लिखने वाला काम करोगे, अब लिखोगे हमें क्या-क्या कवर करना है। कॉपी बनाना है, कॉपी कैसे बनेगी मैं आपको बता दूं। दो रजिस्टर बनेंगे, एक होगा फेयर, उस फेयर को ऐसा बोल दो क्लास वर्क, एक रहेगा क्लास वर्क और एक रहेगा होमवर्क। क्योंकि मेरी बात समझो, इतने सारे क्वेश्चंस है और अगर आप एक ही रजिस्टर में बना रहे हो ना भाई, झेल नहीं पाओगे, लास्ट में पैकअप ही नहीं हो पाएगा। इसलिए आपसे हाथ जोड़ के विनती है, दो रजिस्टर बनाना, एक में होमवर्क क्वेश्चन रहेंगे और एक में रहेगा क्लास वर्क, जिसमें मैं जो भी लिखवाऊंगा सब लिखोगे। और होमवर्क क्वेश्चन को एक बार बना लेना, उसके बाद वो रजिस्टर रख देना कहीं, वो कभी काम नहीं आएगा। होमवर्क क्वेश्चन वही क्वेश्चन रहेगा जो क्लास में मैंने करवाया, उसका फिगर थोड़ा बहुत चेंज, चेंज रहेगा, बाकी वही क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। तो अब यार वो जो पढ़ा वो इंस्टीट्यूट के हिसाब से उन्होंने इस तरह से बांटा है, हमें मतलब नहीं, हम अपने तरीके से चलेंगे। तो हम जो चैप्टर्स लिखेंगे, हमें क्या क्या सिलेबस कवर करना, क्या क्या चैप्टर्स वो अपने हिसाब से करते हैं। और मैं थोड़ा बहुत समझाते हुए चलूं तो मजा आएगा। यस, तो सर आज की जो क्लासेस है वो इसी पे निकलेगी। हाँ, आज की क्लासेस में पूरा स्ट्रेटजी बनाएंगे कि कैसे तैयारी करें, तभी होगा। ठीक है जी, तो स्टार्ट करते हैं।
जो मैं पहला चैप्टर पढ़ाऊंगा, फर्स्ट, उसका नाम रहेगा कैपिटल बजटिंग। लिखिए मेरे साथ, लिखोगे कैपिटल बजटिंग। लिख लिया? मेरे साथ साथ लिखना। देखो क्लासेस चलेगी कैसे, एक वो होता है कि पहले मैं लिखूंगा, उसके बाद फिर मैं आपको कहूंगा कि चलो अभी लिखो, ऐसा नहीं चलेगा। कोशिश ये करना, कोशिश के लगभग 99% केसेस में मैं लिखता हूं तो मेरे साथ साथ लिखना, मेरे साथ साथ ही लिखोगे। एकाध परसेंट केसेस में मैं पहले ही बोल दिया करूंगा कि लिखो मत, पहले अभी सुन लो मेरी बात, उसके बाद आराम से लिख लेना, तो फिर मैं आपको टाइम भी दूंगा। पर 99% केसेस में आपको मेरे साथ ही लिखना होगा। तो पहला चैप्टर पढ़ने वाले हम कैपिटल बजटिंग। क्या ये ऑलरेडी सीएमए इंटर में पढ़ रखा है? हाँ। पर क्या आपको कुछ याद है सीएमए इंटर का? नहीं। मैं मान के चल रहा हूं नहीं, आ-, आता भी है तो मैं मान के चल रहा हूं नहीं आता। मैं पढ़ाऊंगा तो भाई बेसिक से, जीरो से पढ़ाऊंगा। मैं मान के ये चल रहा हूं कि आपको एफएम होता क्या है ये भी नहीं पता, ठीक है। और टारगेट है कि 100 में से 100 नंबर का पेपर अटेम्प्ट करना है, ठीक है। सर क्या है कैपिटल बजटिंग? कैपिटल बजटिंग बड़ा आसान है। मान लो दो बिजनेस है, ए और बी। आप खुद जवाब दोगे, बस खत्म, ए और बी। अब मैं सोच रहा हूं यार बिजनेस ए करना चाहिए कि बिजनेस बी करना चाहिए, मुझे रियल एस्टेट में हाथ डालना चाहिए कि मुझे एफएमसीजी गुड्स में हाथ डालना चाहिए। मैं सोच रहा हूं कि यार किस पे जाना चाहिए। मैं दो बिजनेस है मेरे सामने और इसमें भी इन्वेस्टमेंट कितने का है, 1 लाख रुपए लग रहा है, और इसमें भी इन्वेस्टमेंट कितने का है, 1 लाख रुपए का, 1 लाख रुपए का। और साहब जी मुझ-, मैं पूछ, मैं सोच रहा हूं, या फिर मुझसे मेरा कोई पूछ रहा है, एडवाइस ले रहा है कि यार बताओ ना कौन से बिजनेस में जाना चाहिए, ए में कि बी में। मैंने कहा दोनों में कितना कितना, बोले 1-1 लाख रुपए। मैंने कहा इससे क्या उम्मीद है? बोले इस बिजनेस से उम्मीद है कि हर साल मैं कमाऊंगा 25,000, 25,000 5 साल तक। मान के चलो 5 साल बाद बिजनेस बंद हो जाएगा, सिर्फ 5 साल के लिए कोई प्रोजेक्ट है। और इससे हर साल कितने कितने की कमाई हो रही है, चालीस चालीस हजार की, फोर्टी फोर्टी थाउजेंड की। ये भी कितने साल का, 5 साल का। इसमें भी पैसा जा रहा है 1 लाख 1 लाख, इससे हर साल आएगा 25,000, 25,000, 25,000, और इससे हर साल आएगा चालीस हजार, चालीस हजार, चालीस हजार, चालीस। सवाल ये है कि मुझे कौन सा बिजनेस करना चाहिए, मुझे किस प्रोजेक्ट में पैसा लगाना चाहिए, ए कि बी।
सोच समझ के जवाब दो। सर बी में लगाना चाहिए ना, ज्यादा पैसा आएगा और क्या चाहिए, खत्म कैपिटल बजटिंग, यही पढ़ने वाले हैं। कैपिटल बजटिंग में कुछ स्पेशल नहीं है कि कुछ अलग सी चीज है, वही पढ़ना जो सीएमए इंटर में पढ़ रखा, वही आपको सीएमए फाइनल में पढ़ाऊंगा, बस थोड़ा सा एडवांस लेवल। और इतना आसान चैप्टर कोई मुश्किल लग रहा है, बस इजी है, आसान है। तो इसका नाम क्या है, कैपिटल बजटिंग। मैं यहाँ चैप्टर का नाम लिखवा रहा हूं, मेरे साथ साथ लिखना। सबसे पहले सर हम स्टार्ट करेंगे अपना एसएफएम, तो स्टार्ट कहां से करेंगे, वहीं से करेंगे जहां से छोड़ा था। हम स्टार्ट करेंगे कैपिटल बजटिंग से। दूसरा चैप्टर लीजिंग। सर लीजिंग क्या है, बड़ी आसान बात है। कभी-कभी मान लो, मैं खुद ही पूछता हूं, आंसर जवाब देना, मुझे गाड़ी की जरूरत है, कार की, ठीक है, मैं सीए हूं तो ऑडिट वगैरह पे जाते रहता हूं, हाँ, इस शहर में शिफ्ट हुआ हूं नया नया, और मुझे भी मालूम है कि यहाँ मेरी ज़्यादा दिन नहीं है, दो साल तीन साल बड़ी मुश्किल से, बस उसके बाद यहाँ से भी बाहर निकलना है। सवाल यह है कि कार की ज़रूरत है इस शहर के लिए, नया शहर है, इसके बाद कहीं और पोस्टिंग हो जाएंगी, कुछ लंबी बहुत दूर जाऊंगा यहाँ से। तो बस सवाल, बस मैं सर जी मुझे बस इतना बता दो, कार चाहिए तो कार खरीद ही लूं कि रेंट पर ले लूं, लीजिंग पर? बताओ सर आपको दो ही साल के लिए जरूरत है, हाँ जी, तो सर लीज पे ले लो। भाई लीज किराया देने की अपेक्षा खरीदी क्यों ना लूं? ये समस्या आएगी भाई, आपको ऐसा लग रहा है कि यार बड़ा आसान डिसीजन है, बहुत आसान नहीं है। एक बात बताओ, जो बैंक होती, बैंक जो लोगों को लोन देती है कि जाओ घर बनाओ, अपने घर में रहो, क्या ऐसी बैंक अधिकतर जगह 99% केसेस में सिर्फ किराए के मकान में शिफ्ट होती है? बैंक देखना, बैंक, बैंक का खुद का प्रेमाइसिस नहीं होता। 99, एक आध परसेंट होगा तो अलग बात है, 99% केसेस में बैंक किराए पर रहती है, लीज पर। तो एक बहुत बड़ा डिसीजन है कि लीज करे, लीजिंग पे ले मशीन, या फिर कुछ भी चीज लीज पर ली जाए कि फिर उसको खरीद ही लिया जाए। तो ये सारी समस्या होता है बहुत सारी। नया बिजनेस कर रहा है, पता नहीं चलेगा कि नहीं चलेगा, लाखों करोड़ों रुपए आप मशीनरी वगैरह पे खर्च कर दो खरीद कर। अब जैसे मैं यहाँ क्लासेस ओपन कर रहा हूं तो क्या मैं बिल्डिंग खरीद ही लूं या बिल्डिंग रेंट पर? इंपॉर्टेंट है ना यार, बिल्डिंग रेंट पर लूं, एक आध दो साल चलाकर देखूं, या सीधा बिल्डिंग खरीद लूं, 100 करोड़ रुपए इन्वेस्टमेंट, 1 करोड़ इन्वेस्टमेंट, ये, ये सारी प्रॉब्लम आती है। और इन प्रॉब्लम्स के लिए एक चैप्टर है लीजिंग, मजा आएगा इसको पढ़ने में। ठीक है सर, बात समझ में आती है, आगे चलते हैं। ये दो टॉपिक ऐसे जो कहीं ना कहीं सीएमए इंटर से रिलेटेड है, तो मुझे, अ, मैं हालांकि मैं ये मान के चल रहा हूँ कि सीएमए इंटर का कुछ नहीं आता, वही मान के चलूं तो ज्यादा अच्छा है।
तीसरा चैप्टर डेरिवेटिव्स। इतना प्यारा चैप्टर है, इतना अच्छा चैप्टर है डेरिवेटिव्स। सर है क्या ये पूरा शेयर मार्केट? एक बात बताऊं, अगर आपको लग रहा है कि रिलायंस का शेयर जिसकी आज कीमत है आठ सौ रुपए, मन से बोल रहा हूं, रिलायंस का शेयर जिसकी आज कीमत है एट हंड्रेड, आपको ये लग रहा है कि शेयर जो है उसका प्राइस बढ़ेगा और तीन महीने बाद बढ़ जाएगा, तीन महीने बाद बढ़ेगा और आठ सौ से तो ऊपर बढ़ेगा। तो इस कंडीशन में आप अगर शेयर मार्केट के विषय में थोड़ा बहुत भी समझते हो तो प्रॉफिट कैसे कमा सकते हो। आपको मैं फिर से बोल रहा हूं, आपको क्या लग रहा है कि शेयर का प्राइस, रिलायंस के शेयर का प्राइस बढ़ने वाला, आज से तीन महीने बाद जबरदस्त उछाल मारने वाला है। सर प्रॉफिट कैसे कमा सकते हो? तो बेवकूफी वाली बात है, आज शेयर खरीद के रख लेते, आठ सौ रुपए खर्च हो गए, ठीक, आठ सौ रुपए आज खर्च हो गए और तीन महीने बाद अगर बारह सौ रुपए प्रॉफिट, बारह सौ रुपए प्राइस हुआ तो हम चार सौ रुपए कमा लेंगे। सीधी सी बात ना यार। हालांकि अगर सात सौ हुआ तो लॉस भी हो सकता है, पर मैं लॉस की भी बात नहीं कर रहा हूं, मैं बात धीरे से करूं। आम आदमी क्या सोचेगा, आज शेयर खरीद लेते कितने का, एट हंड्रेड का, तीन महीने बाद ट्वेल्व हंड्रेड होगा तो बेच देंगे, चार सौ कमा लिया, फोर हंड्रेड प्रॉफिट। दूसरे नजर से देखो, क्यों ना सट्टा खेला जाए, चलो शर्त लगाता हूं किसी से, और शर्त वह दुनिया में बहुत सारे लोग हैं जिसको उल्टा लग रहा होगा, जिसको ऐसा लग रहा होगा कि रिलायंस के शेयर का प्राइस गिरेगा, चलो शर्त लगाते हैं। और कहीं और नहीं, मैं स्टॉक एक्सचेंज पहुंच गया और मैं स्टॉक एक्सचेंज से शर्त लगा रहा हूं, सुनो स्टॉक एक्सचेंज शेयर का प्राइस बढ़ेगा रिलायंस का, आठ सौ से ऊपर जाएगा, लगा लिया शर्त, कुछ पैसे गए क्या? कुछ नहीं गए मेरे जेब से। शर्त लगाने का काहे का पैसा, और लगेगा तो थोड़ा सा लगेगा, बिल्कुल दस बीस रुपए, वो मैं आपको समझा। तो मैंने शर्त लगाई, इस बार मुझे जेब से एट हंड्रेड खर्च नहीं करना पड़ा, मैंने सिर्फ शर्त लगाई कि बढ़ेगा, और तीन महीने बाद गया बारह सौ रुपए हो गया शेयर का प्राइस। तो स्टॉक एक्सचेंज गया और वहां से मैं जीत गया। कितने रुपए की जीत हुई मेरी सर? चार सौ रुपए बढ़ गया ना, तो मैं जीत गया और चार सौ रुपए लेकर आ गया। एक्चुअल शेयर खरीदने में आठ सौ रुपए आज मेरे जेब से लगता, लेकिन शर्त लगाने से आज मेरे जेब से कुछ नहीं लगा और मैंने शर्त लगा लिया, सट्टा खेल लिया इसको, सट्टा। सर ये लीगल है? हाँ ना भाई, इसी में तो मजा है। जब डेरिवेटिव पे आएगी ना, और आपको तो डेरिवेटिव अच्छा खासा है, आपको तो सीए फाइनल से ज्यादा डेरिवेटिव है, मजा आएगा बिल्कुल से डेरिवेटिव इसमें हम पढ़ेंगे। देखो पास होना है, ठीक है, पास होना अपनी जगह है, पर कुछ नॉलेज लेना भी तो अपनी जगह है ना यार।
फोर्थ, इसके अलावा पढ़ना है interest rate risk management, interest rate risk management. हाँ जी, interest rate risk management. Sir ये क्या चीज है इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट? बस एक बात सुनो मेरी, ठीक से समझना क्या है। आ, अगर हमको बैंक से लोन लेना है, समझाते हुए चल रहा हूं, अगर हमको बैंक से लोन लेना, लोन, तो बैंक के पास दो तरह के रेट होते हैं, फिक्स और फ्लोटिंग। सर ये हमको समझ में नहीं आ रहा, चलो कोई बात नहीं। अगर हम बैंक एफडी करते हैं, एफडी समझते हो, छोड़ो ना यार, बैंक लोन जो आपको आसानी से समझ में आ सकता है पहले वो समझा देता हूँ। सर फिक्स डिपॉजिट किया मैंने, पांच साल के लिए कर लिया, पांच साल लॉक इन पीरियड ही पांच साल है, और हमने कर लिया छह परसेंट पर एनम के हिसाब। मैंने कहा यार पैसे कहाँ लगाऊं कहाँ लगाऊं, एक बैंक गया दूसरी बैंक गया, समझ में नहीं आ रहा, तो मैंने किसी एक बैंक में जमा कर दिया कि यार एफडी फिक्स डिपॉजिट कर दिया सिक्स परसेंट पर एनम के हिसाब से, बात खत्म। अगर मैं शेयर मार्केट में पैसा लगाता हूं तो कभी ज्यादा भी मिल सकता है रिटर्न, कभी कम भी मिल सकता है, आप भी जानते हो रिस्क है कि नहीं है। है सर, रिस्क है। और अगर मैं फिक्स डिपॉजिट कर लेता हूं तो, तो क्या मुझे छह परसेंट मिलेगा? हाँ, कोई रोक नहीं सकता सर, छह परसेंट तो मिलेगा। रिस्क है कि नहीं है? कुछ बच्चों को लग रहा है रिस्क नहीं है और मैं कह रहा हूं रिस्क है, बस इतनी सी बात है। सर क्या रिस्क है जरा सोचो। बैंक गया, पैसा जमा किया, कितना परसेंट मिलेगा? छह परसेंट मिलेगा, चलो ठीक है, बहुत अच्छी बात है। ठीक एक साल बाद हुआ और पता लगा कि गवर्नमेंट में या मार्केट में रेट ऑफ इंटरेस्ट बाकी एफडी की दस दस परसेंट हो गया, टेन परसेंट, टेन तो नहीं होता, मान लो टेन हो गया, और आपका तो पैसा फंसा हुआ है, नो डाउट आपको छह परसेंट मिलेगा, लेकिन भाई एक साल बाद तो सिचुएशन अलग हो गई ना, मार्केट में रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ गया और आपको तो छह ही मिलेगा, क्या आप बर्बाद हो गए? हाँ, दिक्कत है सर, ये रेट भी तो चेंज होगा। नहीं, फिक्स्ड डिपॉजिट में मान के चल रहा हूं एक बार लॉक इन पीरियड फाइव इयर्स बोला आपको, बैंक उस समय छह परसेंट था, सब छह परसेंट दे रहे थे तो आप भी छह परसेंट पे तैयार हो गए।
लेकिन एक साल बाद नो डाउट आपको छह मिलेगा, पर छह मिलने में भी तो रिस्क है, क्योंकि मार्केट में बाकी जगह रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ गए। आप दस परसेंट कमा सकते थे लेकिन आपने छह परसेंट, क्या इससे बचा जा सकता है? हाँ, इस रिस्क से भी बचा जा सकता है। वही तो मैं आपको सिखाऊँगा। नाम क्या है? Interest rate risk management. यहां पढ़ाना थोड़ा सा मुश्किल है, यहां बहुत ज्यादा बातें करना भी बेकार बात है। क्यों? क्योंकि आपको समझ में नहीं आएगा मैं क्या-क्या बोलने जा रहा हूं। पर आइडिया तो देना पड़ेगा, उसके बिना कैसे एसएफएम स्टार्ट होगा। ठीक है सर। आ, अगर आप अपनी स्टडी मटेरियल की बात करो जो इंस्टीट्यूट का है, उसमें डेरिवेटिव में ये जुड़ा हुआ है, इन्वेस्टमेंट डिसीजन इन दोनों में है। मैंने अलग-अलग बांट दिया, इन्वेस्टमेंट डिसीजन में ये दोनों है, डेरिवेटिव्स में डेरिवेटिव भी है और इंटरेस्ट रेट रिस्क में, ये दोनों एक ही चैप्टर है। मैंने अलग-अलग कर दिया ताकि भाई हमको आसानी से अलग-अलग चीज समझ में आ जाए। ठीक है, इसके बाद पांचवा फॉरेक्स। सब पूरा नाम बताइए। पूरा नाम foreign exchange risk management, foreign exchange risk management. और सर ये क्या चीज है? कुछ नहीं है भाई, इसमें हमें पढ़ना है डॉलर। तो आठ तो पुराने जमाने की बात। आज एक डॉलर अस्सी रुपए का है, एक डॉलर अस्सी रुपए का। ठीक है, अगर मैं जानना चाहता हूं, पहले थोड़ा बहुत आइडिया ले लूं आपका, फिर आगे बढ़ाना स्टार्ट करूं। डॉलर का रेट पहले साठ रुपए था, पहले साठ रुपए था और अब अस्सी हुआ। सोच के बताओ अच्छा हुआ कि बुरा हुआ? पहले एक डॉलर साठ रुपए का था, अब एक डॉलर अस्सी रुपए का है, एटी रुपीज का। तो सोच समझ के जवाब देना, अच्छा हुआ कि बुरा हुआ? सर इंपोर्ट कर रहे हैं कि एक्सपोर्ट? अच्छा हाँ सर, अगर इंपोर्ट करते हैं, इंपोर्ट करते हैं, ये कैलकुलेटर जो है हम इंपोर्ट करते हैं, मान लो ये एक डॉलर का था, तो पहले इसके लिए साठ रुपए खर्च होते थे और अब अस्सी रुपए खर्च हो रहा है। तो अगर हम इंपोर्ट कर रहे हैं तो हमारे लिए बुरा हुआ, अगर एक्सपोर्ट करते तो सर, एक्सपोर्ट करते तो पहले एक डॉलर, इसको मैं एक्सपोर्ट करता था तो मुझे एक डॉलर मिलता था और उसको मैं कन्वर्ट कराता था तो कितने रुपए मिलते थे? साठ रुपए। अब अगर एक्सपोर्ट करता हूं तो वही एक डॉलर कन्वर्ट कराऊंगा तो कितने का होगा? अस्सी रुपए का। तो बोलो अच्छा कि बुरा? सर एक्सपोर्ट के लिए अच्छा और इंपोर्ट के लिए बुरा। गुड। अब मैं आपसे सिंपल सा क्वेश्चन पूछ रहा हूं, इंडियन इकोनॉमी के लिए अच्छा कि बुरा? अगर डॉलर 60 से 80 होता तो हमारे इंडियन इकोनॉमी के लिए बताइए अच्छा हुआ कि बुरा? सोचने का टाइम दिया। इंडियन इकोनॉमी के लिए अच्छा हुआ कि बुरा हुआ? सर बुरा हुआ, डॉलर महंगा हो गया, सुनता सुने सुना भी होगा आपने, कई जगह से आवाज, पहले डॉलर 60 का था अब 80 का हो गया, धीरे से 100 का होगा, हम बर्बाद हो जाएंगे, हम क्या कर रहे हैं, गवर्नमेंट ये है गवर्नमेंट वो, बहुत सारी बातें करते। सोच के बोलो जो बोल रहे हो। एक डॉलर, अच्छा एक बात छोड़ो ना यार डॉलर की बात, मैं आपसे सिंपल सी बात कर रहा हूं कि इंडियन इकोनॉमी के लिए इंपोर्ट अच्छा कि एक्सपोर्ट अच्छा? एक्सपोर्ट, सिंपल सी बात। हम जितना एक्सपोर्ट करेंगे उतना हमारा इकोनॉमी जो है वो स्ट्रांग होगा, एग्री? यस। और एक्सपोर्ट ज्यादा कब होगा? जब एक्सपोर्टर को फायदा होगा। और एक्सपोर्टर को फायदा कब होगा? जब डॉलर का रेट 60 से 80 हो जाए कि 60 से 40 हो जाए? सोच समझ के बोलना। जब डॉलर महंगा होगा तभी तो एक्सपोर्ट बढ़ेगा यार, क्योंकि यार यहां पहले सुनो, ये कैलकुलेटर जो है, कैलकुलेटर कितने का बिक रहा था? 60 रुपए का। अब कितने का बिकेगा? 80 रुपए का। तो मैं भी एक्सपोर्ट करूंगा, मेरा साइड वाला भी एक्सपोर्ट करेगा, क्या एक्सपोर्ट बढ़ेगा? हाँ, एक्सपोर्ट बढ़ेगा तो प्रॉफिट होगा। तो बताओ डॉलर का रेट बढ़ना चाहिए कि कम होना चाहिए? सर कैसी बात कर रहे हो, ये बहुत कुछ है, बहुत कुछ जो मुझे कहां पढ़ाना, फॉरेक्स में पढ़ाना है। अभी बहुत कुछ बात कर सकता हूं फॉरेक्स पे, पर अभी आपको समझ में नहीं आएगा कि मैं क्या बोल रहा हूं, इसलिए बस आपको एक आइडिया दे रहा हूं कि हमें पढ़ना क्या क्या है इस चैप्टर में। तो कैपिटल बजटिंग, लीजिंग, ये बता डेरिवेटिव और इंटरेस्ट रेट, ये शेयर मार्केट का एक फॉरेक्स की मैंने बात की, और एक ले लेते हैं six, international financial management, international financial management. Sir ये क्या चीज है इंटरनेशनल फाइनेंशियल में? कुछ नहीं है। आ, ये इतना आसान चैप्टर है। अभी तक हम प्रोजेक्ट जो कर, जो पैसा लगा रहे थे, जो बिजनेस कर रहे थे, वो इंडिया में कर रहे थे। वो कहां पढ़ा? कैपिटल बजटिंग में। कैपिटल बजटिंग में हमें पढ़ना है कि हमें प्रोजेक्ट में पैसा लगाना है कि नहीं लगाना, वो इंडिया की बात होगी, मतलब ये इसी कंट्री की बात होगी। लेकिन जहां बात आती है कि हम प्रोजेक्ट इंडिया में करने वाले नहीं है भाई, हमको बिजनेस करना है यूएस में, हमें बिजनेस करना है नेपाल में, हमें बिजनेस करना है श्रीलंका में, तो हमें अब डिसाइड करना, अब हमें सिर्फ और सिर्फ इंडिया की बात नहीं सोचना, अब हमें थोड़ा सा ऊंचा, हमें बाहर बिजनेस करना है। तो डिसाइड ये करना है कि हमें बाहर प्रोजेक्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए।
इसमें अभी तक कैश फ्लो तो इन्वॉल्व रहेगा कि पैसा लग रहा है कितना कितना पैसा आने वाला है। इसके अलावा जो पैसा आने वाला है, सपोज आप यूएस में लगाते हो, यूएस में बिजनेस करते हो, तो वो जो आएगा वो तो डॉलर में आएगा ना यार, और डॉलर में आएगा वो आज नहीं आएगा, वो तो फ्यूचर में आएगा डॉलर में, और उसको कन्वर्ट करना पड़ेगा, तो उस समय डॉलर का रेट क्या रहेगा, ये सब कुछ सोचना है। उसका नाम क्या है? इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट। ठीक है सर। सात, इसके लिए हम अलावा हमें पढ़ना है पोर्टफोलियो मैनेजमेंट। क्या होता है पोर्टफोलियो? सब पोर्टफोलियो मतलब हमारा पोर्ट, हमारा हमारा पोर्टफोलियो नहीं, शेयर मार्केट की बात करेंगे। सर शेयर मार्केट की तो बात यहाँ है, यहाँ मैं सिंगल स्टॉक की बात कर रहा था कि रिलायंस में पैसा लगाना है कि नहीं लगाना है, और लगाना है तो कब लगाना है, ये सब कुछ। यहाँ क्या बात करने वाले हैं, यहाँ, यहाँ क्या बात करनी है, यहाँ कहते हैं कि भाई सुनो, सिर्फ रिलायंस में पैसा लगाओगे तो बर्बाद हो जाओगे, लगा दो सहारा में डूब गया, यस बैंक में लगाते तो बर्बाद हो जाते, सत्यम में लगाते, एक ही कंपनी में मत लगाओ, अलग-अलग कंपनी में पैसे लगाइए, अलग-अलग बहुत सारी कंपनी में। आप गोल्ड में भी कुछ पैसा रखो, अच्छा गोल्ड में भी रख सकते, रियल एस्टेट में भी लगा सकते, कुछ पैसे स्टॉक में लगाओ, कुछ पैसे बॉन्ड्स में लगाओ, कुछ पैसे का फिक्स्ड डिपॉजिट करवा लीजिए। इस तरह से इस सबको मिलाकर बनता है पोर्टफोलियो। तो ठीक है ना सर, हो गया, इसके लिए चैप्टर क्या पढ़ना। हाँ लेकिन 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 एक एक इंपॉर्टेंट बात सुनना ध्यान से जरा, मैं सोच सुनूं तो एक जगह पैसे लगाने की अपेक्षा अलग-अलग जगह पैसे लगाना है। तो कुछ पैसे, कुछ शेयर्स मैंने रिलायंस के खरीदा, कुछ शेयर टाटा के खरीद लिया, कुछ यस बैंक के भी खरीद लिया, कुछ अंबुजा सीमेंट का खरीद लिया, कुछ और कौन सा बचा, और कोई भी सर नेटफ्लिक्स के कुछ शेयर खरीद लिया। इस तरह से मैंने एक पोर्टफोलियो बनाया। मैं जानता हूं कि अगर कंपनी डूबेगी तो एक डूबेगी तो बाकी तो बच जाएगी। इस तरह से मैंने पोर्टफोलियो बनाया। क्या ये चैप्टर यही बात कहता है कि अलग-अलग जगह पैसा लगाओ? कहता तो यही है, लेकिन अब मैं आपसे बोल रहा हूं, मान लो कोविड आ गया, कोविड रेसेशन, रेसेशन सब बर्बाद हो रहा है, सब बर्बाद हो रहा है, किसी का बिजनेस नहीं चल रहा, तो बताओ क्या ये पोर्टफोलियो मुझे बचा पाएगा? कौन सी कंपनी का शेयर डाउन होगा, एक का कि सबका? सबका। कोविड से कोई नहीं बचा, सब कंपनी बर्बाद होगी, तो सबकी सब तो बर्बाद होगी, तो फिर पोर्टफोलियो बनाने का क्या औचित्य, क्या लॉजिक रह गया? पोर्टफोलियो से क्या हमें कोई फायदा मिला? यही सब तो पढ़ाना है। फायदा मिल सकता है, कैसे मिल सकता है, इसके लिए तो भाई क्लास करना पड़ेगा। तो यहां मैं ये मैनेजमेंट सिखाऊंगा, सिर्फ और सिर्फ अलग-अलग जगह पैसे लगाना ही पोर्टफोलियो मैनेजमेंट नहीं, ये बहुत कुछ है, वो बहुत कुछ समझाने की कोशिश करूं।
ठीक है, और लास्ट ये जो चैप्टर चलेगा this is mutual fund. Mutual fund के विषय में तो बहुत कुछ सुना है, क्या है आखिर म्यूचुअल फंड? म्यूचुअल फंड कुछ नहीं है भाई, बहुत सारी बातें नहीं करूंगा इस मैटर पे, बस छोटी सा, छोटी सी बात शेयर कर रहा हूं, सुनना ध्यान से। मेरा ये मानना है, जैसे मैं, मेरी भी इच्छा होती है ना शेयर मार्केट में पैसे लगाने की, हाँ सर बिल्कुल होती है। तो मैं ये सोच रहा हूँ कि यार शेयर मार्केट में पैसा लगाना, शेयर मार्केट में पैसा लगाना, ठीक है, तो अब उसके लिए मुझे, आप भी जानते हो, जिन्होंने जो शेयर मार्केट जानता है ना वो पक्का जानता होगा कि ये ऐसा नहीं है कि बस देख लिए, एक बार देख लिए, शाम को देख लिए, ऐसा नहीं चलेगा कि साढ़े तीन बजे देख लिया। आपको सुबह से शाम तक देखना पड़ेगा कि कहाँ क्या चल रहा है क्या नहीं, चार्ट खोलकर बैठ जाते हैं तो वो सब देखना पड़ेगा। पर इतना टाइम कहाँ है मेरे पास, ना तो इतना नॉलेज है। तो काश कोई ऐसा मिल जाए जिसको मैं पैसे दूं और वो शेयर मार्केट में लगाए। और मैं हूं म्यूचुअल फंड, अब सुना दें, मैं हूं एसेट मैनेजमेंट कंपनी, मैं लोगों से पैसे लूंगा। मैंने कहा आप नहीं लगा सकते ना शेयर मार्केट में, मैं लगाता हूं, आपका भी पैसा लगाता हूं, आपका भी पैसा लगाता हूं, आपका भी पैसा लगाता हूं, और मेरे पास बहुत सारा फंड अलग, म्यूचुअल, म्यूचुअल फंड, बहुत सारा फंड इकट्ठा हुआ है, और इसको मैंने कुछ पैसे बॉन्ड्स में लगा दिया, कुछ पैसे रिलायंस का शेयर, कुछ पैसे, अ, रियल एस्टेट, इस तरह से लगा दिया। तो ये सारा काम mutual fund asset management company करती कैसे है और क्या होता है म्यूचुअल फंड, यहां सीखने को मिलेगा। That's it, इतना ही चैप्टर है। तो सर टोटल मिलाकर हम लोग आठ चैप्टर में खत्म करेंगे, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ, आठ चैप्टर में खत्म हो जाएगा एस एफ एम। और लास्ट में हमें डिस्कस करना है थियरी, जिसमें सिक्योरिटी एनालिसिस भी रहेगा, उसमें तो और मजा आएगा। Line charts, candlestick charts, head and shoulders. Sir क्या क्या बोल रहे हो समझ में नहीं आया। हाँ मैं बोल भी क्यों रहा हूँ, वहां देखेंगे। थियोरी हम सर थियोरी हम करेंगे कि हाँ भाई थ्योरी हम करेंगे लास्ट में। सर इन सब की थ्योरी, इन सब की थ्योरी तो मैं कोशिश करूंगा कि यही लिखवा दूं, पर इसके अलावा भी कुछ चैप्टर्स ऐसे जो थ्योरी के जो आता है, कैसे क्वेश्चन पेपर कैसे आता है सर वो मैं बता दे रहा हूं। लेकिन इस तरह से हम लास्ट में थ्योरी, कोई ये नहीं कहेगा ला, इससे पहले कि यार इस सर इस चैप्टर का थ्योरी, इस चैप्टर, वो सब लास्ट में कवर हो जाएगा, आप चिंता ना करो, ठीक है। हम स्टार्ट कहां से करेंगे? हम स्टार्ट कैपिटल बजटिंग से ही करेंगे और लीजिंग से करेंगे, ठीक है। पहले कैपिटल बजटिंग हो, इसी सीक्वेंस में आपको करना है। बार बार मुझे मैसेज नहीं करोगे कि सर सीक्वेंस क्या रहेगा, सीक्वेंस यही रहेगा, ठीक है जी, इसी सीक्वेंस में हम काम करेंगे। और सर कौन सा चैप्टर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है? सारे चैप्टर इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज इस मैटर पे बात ना करें, ठीक है सर। सर क्वेश्चन पेपर का पैटर्न कैसे रहता, कैसा आता क्वेश्चन पेपर, वो जरूर डिस्कस कर दे रहा हूं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, चाहो तो लिख भी लेना।
पेपर पैटर्न, इस मैटर पे भी बात हो जाए तो ज़्यादा अच्छा। सुनोगे ध्यान से, मैंने शायद कहीं लिखा भी था, चलो कोई बात नहीं। अब सुनो, टोटल मिलाकर दो सेक्शन हो गए, सेक्शन ए सेक्शन बी। यहाँ रहेगा क्वेश्चन नंबर, सुनना ध्यान से, तो हमको स्ट्रेटजी बनानी पड़ेगी कि हमें काम कैसे कैसे करना, और वो रहेगा MCQs, multiple choice question. Total कितने क्वेश्चन हो गए? टोटल दस क्वेश्चन हो गए और दो नंबर का एक रहेगा, दो नंबर का एक। एक एक क्वेश्चन पे एमसीक्यूज रहेगा, एबीसीडी ऑप्शन रहेगा, टोटल दस क्वेश्चन रहेंगे। टिक करो तो बीस नंबर मिल जाएगा, ऐसा नहीं है। आप जब टिक करोगे तो आपको जस्टिफिकेशन भी देना पड़ेगा। एक नंबर मिलेगा आंसर करेक्ट होने पे और एक नंबर मिलेगा जस्टिफिकेशन पे। जस्टिफिकेशन का मतलब रीजन भी बताना पड़ेगा। तो ये तो अच्छा सर, थ्योरी आएगा कि 99% प्रैक्टिकल, मजा आएगा। कैलकुलेटर चलाना आना चाहिए तभी होगा। सर कैलकुलेटर, भाई मैं आपको सीधी सी बात बता रहा हूं, बहुत सारे बच्चों को कैलकुलेटर यूज करना नहीं आता, कैलकुलेटर चलाना पड़ेगा। बहुत सारे बच्चों के आप में से किसी को कैलकुलेटर यूज करना नहीं आता। सर क्या बात कर रहे हो बेटे, सीए फाइनल इतने जमाने से पढ़ा रहा हूँ, सीए फाइनल वाले बच्चों को भी कैलकुलेटर यूज करना नहीं आता। ठीक है, ठीक है, तो कैलकुलेटर है आपके पास, अगर कैलकुलेटर है तो, और नहीं है और है तो सुन लो। एक तो भाई मुझे कौन कौन सी बटन चाहिए इसमें, काश आप समझ पाओ। एक जीटी करके होगा, जीटी दिख रहा होगा, जीटी दिखा, पता नहीं वहां से नहीं दिख रहा होगा, एक जीटी, एक ये बटन चाहिए जीटी, इसके अलावा एमयू करके होगा, एमयू ये भी चाहिए, एमआरसी एम माइनस एम प्लस तो चाहिए चाहिए, एक प्लस अब्लिक माइनस वाला साइन है, प्लस अब्लिक माइनस ये भी चाहिए। फिर से बोल रहा हूं, जीटी चाहिए, एमयू चाहिए, प्लस अब्लिक माइनस ये चाहिए ही चाहिए। सर अगर हमारे पास कैलकुलेटर में नहीं है तो, तो भी हो सकता है काम, पर क्यों करें, सौ रुपये और दो सौ रुपये खर्च करो, कैलकुलेटर नया खरीद के लाओ। G T M U plus oblique minus ये चाहिए मेरे पोर्टफोलियो में, फॉरेक्स में, डेरिवेटिव्स में बहुत ज़्यादा यूज है भाई, ठीक। और M plus M minus M R C तो लगता ही है, वो तो रहता है कैलकुलेटर। तो कैलकुलेटर का यूज करना मैं आपको सिखाऊंगा, मैं जानता हूं आपको कैलकुलेटर चलाना नहीं आता, वो मैं करूंगा। तो सर जी क्वेश्चन नंबर वन, दस क्वेश्चन रहेंगे, दो नंबर का एक रहेगा, करेक्ट आंसर पे एक मिलेगा और उसका रीजन बता देते हो तो उस पे एक मिलेगा। तो इस तरह से काम करना पड़ेगा। फिर सेक्शन बी रहेगा जिसमें question number two three four five six seven, question number eight, इस तरह से रहेगा। खास बात है कि ये जो क्वेश्चन नंबर एट दिख रहा है ये थियोरी रहेगा, theory. Sir question number eight theory, हाँ, हर क्वेश्चन कितना कितने नंबर का रहेगा, सोलह सोलह नंबर का। तो सर सोलह नंबर का एक ही थियोरी आएगा, मैं ऐसा कब बोल रहा हूं, इसमें A B C D E इस तरह से ऑप्शन रहेगा, उसमें भी सेलेक्ट कर सकते हो, उसमें भी ऑप्शन रहेगा, लेकिन ये बाकी सारे क्वेश्चन प्रैक्टिकल क्वेश्चन रहेंगे। सर इसका मतलब ये हुआ, हाँ बोलो, अगर हम थ्योरी नहीं भी पढ़े तो भी, हाँ यही तो बात है, तो भी आगे मैं कहना नहीं चाहता, पर मैं मेरा मेरा मैं टीचर हूं, मेरा काम है पढ़ाना, मैं पढ़ाऊंगा भैया, मैंने तो लिखा हूं, बाकी बात सही बोल रहे। अगर हम थ्योरी को छुए भी नहीं, ना मारे रट्टा, हमें तो कैलकुलेटर चलाना, आंसर निकालना है, अगर हम थ्योरी नहीं भी करें तो भी इसमें से कितने क्वेश्चन करना पड़ेगा सर ये बताओ, इसमें से कितने क्वेश्चन है, एक दो तीन चार पांच छह सात, इसमें से पांच ही क्वेश्चन करना है। और पांच क्वेश्चन करना है तो एक मान लो मैं थ्योरी छोड़ भी देता हूं, इसमें से भी एक क्वेश्चन मैं छोड़ सकता हूं, मतलब दो क्वेश्चन मैं छोड़ सकता हूं। पर मैं फिर से बोल रहा हूं, इसका मतलब ये मत समझो कि हम थ्योरी नहीं पढ़ेंगे या मैं थ्योरी नहीं पढ़ाऊंगा, वो तो हम करेंगे ही, पर हमारे पास एक ऑप्शन है, हम थ्योरी छोड़ सकते हैं, एग्जाम में छोड़ सकते हैं थ्योरी, अगर बाकी बहुत अच्छे से बन रहा तो। अगर मेरे पास एक प्रैक्टिकल और एक थ्योरी, तो मैं प्रैक्टिकल ही अटेंड करने, अटेम्प्ट करने की कोशिश करूंगा।
तो सर हर एक क्वेश्चन सोलह सोलह नंबर का नहीं, आठ आठ नंबर के question number five A five B इस तरह से आता, आठ नंबर आठ नंबर आठ नंबर आठ नंबर आठ नंबर। कभी कभार जैसे कैपिटल बजटिंग जैसा बड़ा चैप्टर जिसमें सोलह नंबर का क्वेश्चन आ सकता है, एक ही क्वेश्चन सोलह नंबर का छोड़ देंगे, नहीं छोड़ेंगे नहीं करेंगे। अच्छा, तो ये पेपर का पैटर्न है आपका, बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं है, बिल्कुल आसान है। जबकि सीए में ऐसा नहीं होता, सीए में तो यार होता है, उसमें भी ऑप्शन मिलता है, पर उसमें एक क्वेश्चन छोड़ सकते हैं, यहाँ तो आप दो क्वेश्चन छोड़ सकते हैं और उसमें एमसीक्यूज होता नहीं है। अब होना, अब स्टार्ट हो जाएगा, मुझे ऐसा लग रहा है। तो सर आ, आप क्या मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी करवाओगे? हाँ जी, मैं सीएमए वालों को पढ़ा रहा हूँ तो मैं वैसे ही पढ़ाऊँ, मैं आपको एमसीक्यूज भी करवाऊंगा, मैं आपको डिस्क्रिप्टिव भी, मुझे नहीं मालूम कि सीएमए क्या होता है, उससे मतलब ही नहीं, हम सीएमए के हिसाब से तैयारी करेंगे, सब कुछ सीएमए के हिसाब से होगा। ठीक है, तो सर स्टार्ट करें कि चैप्टर नहीं। अब मैं आपको एक बात बता रहा हूँ, कैलकुलेटर का विषय में मैंने आपको बताया, एक चैप्टर होता था, चाहे आपने सीएमए फाउंडेशन में पढ़ रखा हो, चाहे आपने सीए फाउंडेशन में पढ़ रखा हो, सीए फाउंडेशन अगर किया होगा तो किसी ने, कुछ बच्चे होते मैथ्स में था टाइम वैल्यू ऑफ मनी, पर जिन्होंने मैथ्स नहीं भी पढ़ रखा उन्होंने सीएमए इंटर में पढ़ रखा था टाइम वैल्यू ऑफ मनी, क्योंकि कैपिटल बजटिंग पढ़ा तो बिना टाइम वैल्यू ऑफ मनी के हो नहीं सकता। तो बहुत सारे बच्चों का ये कहना sir time value of money हमको आता ही नहीं है, और जिनको आता है उनको अच्छे से नहीं आता, और जिनको अच्छे से भी नहीं, अच्छे से आता भी तो उन्हें कॉन्सेप्ट नहीं पता है, और जिन्हें कॉन्सेप्ट भी पता है उन्हें कैलकुलेटर ट्रिक नहीं पता है। लिख के देता हूं मैं आपको, आपको टाइम वैल्यू ऑफ मनी में आप एक्सपर्ट भी हो तो भी आपको कैलकुलेटर कैसे चलाना है ये नहीं पता। सर कहना क्या चाहते हो? कहना ये चाहता हूं, पहला चैप्टर तो हमें कैपिटल बजटिंग ही स्टार्ट करना है, कोई शक की बात नहीं। पहला चैप्टर हम कैपिटल बजटिंग ही करेंगे, लेकिन उससे पहले sir time value of money सीखना जरूरी है। तो आज की क्लास में क्या होगा, आज की क्लास में ब्रेक के बाद टाइम वैल्यू ऑफ मनी करेंगे। सर छोड़ सकते हैं क्या? छोड़ दो, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, छोड़ सकते हो तो छोड़ दीजिए। लेकिन जब मैं यहाँ पढ़ाऊंगा ना, डेरिवेटिव पढ़ाऊंगा, और मैं अगर कह दूंगा कंपाउंडेड एनुअली या कंपाउंडेड कंटिन्यूअसली, तो होश उड़ जाएगी आपकी। मैं सीरियसली, आपने कितना भी अच्छा होते, कुछ बच्चे होते यार हम तो एक्सपर्ट है, हम कहाँ ये बच्चों की वाली चीजें पढ़ा रहे हैं, टाइम वैल्यू ऑफ मनी में हाथ जोड़ के फिर से विनती, बाद में मैं परपेचुअल वर्पेचुअल बोलूँगा ना तो आपको कुछ समझ में नहीं आने वाला। तो हाथ जोड़ के विनती है कि please time value of money का जो लेक्चर है ब्रेक के बाद वो देख लेना, उससे क्वेश्चन एमसीक्यूज तो आता है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में डाल देगा। मेरा क्या है, मैं तो कैलकुलेटर चलाऊँगा, आंसर बता दूँगा। आप भूल जाओ, आपको कैलकुलेटर समझ में नहीं आएगा, आप क्यों नहीं समझ रहे हो? मैं आपको टे-, टेबल आए, टेबल देखना है, टेबल कैसे देखते हैं, फ्यूचर वैल्यू टेबल है, प्रेजेंट वैल्यू टेबल है, फ्यूचर वैल्यू ऑफ एनुटी है, प्रेजेंट वैल्यू ऑफ एनुटी है, परपेचुअल ग्रोथ है, नहीं आएगा भाई। तो पेपर समझ लिया, टॉपिक समझ लिया, नो डाउट पहला हमें कैपिटल बजटिंग ही पढ़ना है, लेकिन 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 इन सबसे पहले आपको टाइम वैल्यू ऑफ मनी देखना पड़ेगा। आज की क्लास में अभी मैंने, अभी तक मैंने क्या किया, मैंने हल्का सा इंट्रोडक्शन दिया कि क्या है चैप्टर, कैसा पेपर आएगा, किस तरह से काम होगा और कौन-कौन से टॉपिक करना है। और आज ही क्लास में ब्रेक के बाद क्या होगा, टाइम वैल्यू ऑफ मनी। हो सकता है वो दो घंटे की क्लासेस है, हो सकता है मैं अभी आपको जल्दी फ्री कर दूँ, या ऐसा भी वैसे एक, एक घंटा भी नहीं हुआ है, पर मैं अभी आपको फ्री कर दूँगा और इसके ब्रेक के बाद आप करोगे टाइम वैल्यू ऑफ मनी, ठीक है, प्लीज़ कर लेना। और कैपिटल बजटिंग जो स्टार्ट होगा वो कल से होगा। तो एक एक क्लास तीन तीन घंटे की रहेगी, डेढ़ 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 घंटे, हालाँकि अभी डेढ़ घंटे बाद ब्रेक होना चाहिए, पर ठीक है, समझा दिया, इंट्रोडक्शन हो गया। अब दो घंटे की क्लास हो सकती है time value of money, please उसको देखिएगा। डेली फिर से बार बार एक ही चीज़ बोल रहा हूँ, जिन लोगों को बुक नहीं मिली है, कुछ लोग आज का लेक्चर सुन रहे होंगे, आज एक तारीख है, बोल रहे सर बुक तो आई नहीं हमारे पास। बुक की अभी आपको ज़रूरत नहीं पड़ी है, बुक की ज़रूरत अभी दो तीन क्लासेस तक ज़रूरत ही नहीं है बुक की, और दो तीन क्लासेस के बाद आप बुक डिस्पैच हो चुकी होगी, आपके घर पहुँच चुकी होगी, तो आप बिल्कुल चिंता ना करें, ठीक है। बुक्स आपको मिल जाएगी, और जहाँ मुझे बुक्स लगना स्टार्ट होगी मेरे ख्याल से तब तक आप तक पहुँच चुकी है, तो अब बुक्स की चिंता ना करें कि सर बुक्स तो आई नहीं है। हालाँकि सॉफ्ट कॉपी आपको तुरंत भेज दिया जाएगा, क्लासेस के साथ साथ सॉफ्ट कॉपी भी मिल जाएगी, पर खैर हमको सॉफ्ट कॉपी से क्या मतलब, हमें तो हार्ड कॉपी चाहिए। तो बुक्स आपको आ, मिल जाएगी। बुक्स दो चीज़ों से, बस एक ही चीज़ की रिक्वेस्ट है, आप प्लीज़ ये नहीं बोलोगे कि आ, सर दो क्लासेस एक साथ डालो ना डेली, तो वो नहीं हो सकता। इकतीस जनवरी तक मैं आपको फ्री कर दूँ। Thank you so much. CMA final वाले बच्चों से मुझे बहुत ज़्यादा उम्मीद है अच्छे रिजल्ट की। तो ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद हम क्या करते हैं, टाइम वैल्यू, और कल से क्या करेंगे, कैपिटल बजटिंग। अभी कैपिटल बजटिंग में भी बुक नहीं लगने वाली है आपको, ठीक है, जब लगेगी तो मैं आपको बता दूँ। तो चलते हैं टाइम वैल्यू, ब्रेक है जी।